नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे बेहद ही विशेष कार्यक्रम कालचक्र में और मैं हूं आपके साथ आरजू दुबे। तो दर्शकों, कालचक्र में हम बात करेंगे आपके राशिफल के बारे में कि आज का दिन आपका कैसा बीतने वाला है, Acharya Himanshu Upmanyu जी के माध्यम से, जो कि इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो चलिए मिलके स्वागत करते हैं आचार्य जी का। आचार्य जी राधे राधे।
राधे राधे। रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पतये नमः। आप सभी को राधे राधे।
जी आचार्य जी, सबसे पहले हम बात करेंगे तिथि, नक्षत्र, साथ ही गुलिक काल और राहु काल के समय के बारे में बताइए।
जी, आज दिनांक है 11 अक्टूबर सन 2022 और दिन है मंगलवार का, द्वितीया तिथि है और अश्वनी नक्षत्र है जो कि सायं काल पांच बजकर इकतीस मिनट तक रहने वाला है। और आज भगवान चंद्रमा मेष राशि में विचरण करने वाले हैं। और आज के दिन का जो राहु काल है वो तीन बजकर एक मिनट से चार बजकर इकतीस मिनट तक रहने वाला है। और आज का गुलिक काल का जो समय है वो तीन बजकर तेईस मिनट से चार बजकर सत्तावन मिनट के मध्य रहने वाला है। गुलिक काल और राहु काल जैसा कि मैं आप लोगों को बता चुका हूं अशुभ समय है। इस समय कोई भी शुभ कार्य करने से आपको बचना चाहिए।
तो दर्शकों चलिए अब आपके राशियों का हाल समझ लेते हैं। आचार्य जी, मेष, वृषभ और मिथुन राशि के बारे में बताएं।
जी, मेष राशि के जातकों के लिए जैसा कि मैं आज के दिन देख पा रहा हूं, उनका भाग्य उनके लिए सहायक है। काफी उनके जीवन के जो उतार चढ़ाव हैं उनमें उनका भाग्य उनकी सहायता करेगा और वह उन उतार चढ़ाव से या उन समस्याओं से बच सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं आज के दिन मौसम परिवर्तन मान लें या अन्य विषय मान लें, आज के दिन उनकी जो उदर से संबंधित समस्या है, उनके जो पेट से जनित समस्याएं हैं, आज के दिन उनको परेशान करने वाली हैं। विशेषकर अप्राकृतिक भोजन उनके लिए आज बड़ी समस्या का कारण बन सकता है और अपच की स्थिति का सामना मेष राशि के जातकों को आज के दिन करना पड़ सकता है। और अगर बात कर लें वृष राशि के जातकों के बारे में, तो वृष राशि के जो जातक हैं आज के दिन सुख, धन का मतलब जो है आदान प्रदान, इस प्रकार की वस्तुओं के लिए उपयुक्त दिन है। वह सुख पा भी सकते हैं और दूसरों को सुख दे भी सकते हैं। स्वयं भी धन का आर्जन कर सकते हैं और किसी जरूरतमंद को आज के दिन धन दे भी सकते हैं। और इसके साथ ही आज के दिन उन्हें अनिश्चित तौर पर धन का खर्च करना पड़ जाए, ऐसी परिस्थितियां मुझे उनके लिए उत्पन्न होती हुई दिखाई दे रही हैं। अब अगर इसी के साथ में बात कर लें क्रम में तीसरी राशि मिथुन के बारे में, मिथुन राशि के जो जातक हैं उनके लिए मैं बता दूं आज का दिन शोक और प्रसन्नता दोनों के मध्य का दिन रहने वाला है। कुछ ऐसे समाचार या कुछ ऐसे कार्य संपादित होंगे जो शोक देंगे, तो वहीं कुछ लोग ऐसे मिलेंगे जो आपके मन को प्रसन्न भी कर देंगे। लेकिन आज के दिन धन हानि की स्थिति भी आपके लिए बनती हुई मुझे दिखाई दे रही है। तो कहीं भी कोई धन का निवेश आज के दिन आपकी राशि के जातकों को नहीं करना है। व्यापार आपका सामान्य रहेगा, व्यापार में नए प्रयोग ना करें, अन्यथा दिन आपके लिए कष्टकारी हो जाएगा। तो नए प्रयोग करने से आज के दिन बचे, दिन ठीक व्यतीत होगा।
बिल्कुल। तो आचार्य जी, कर्क, सिंह और कन्या राशि के बारे में बताइए, उनका भी हाल समझ लेते हैं।
जी, कर्क राशि के जातकों के लिए जैसा मैं आज के दिन देख सकता हूं, आज के दिन उनके अपने ही उनके लिए नुकसान का कारण बनेंगे, उनके अपनों से उन्हें कष्ट प्राप्त होगा। लेकिन व्यापार और रोजगार की दृष्टि से आज का दिन कर्क राशि के जातकों के लिए मुझे बहुत अच्छा जान पड़ रहा है। उनका जो व्यापार, जो रोजगार है, अगर उसमें वो कोई नया प्रयोग करना चाहते हैं, लेकिन नया प्रयोग वही लोग कर्क राशि के जातक कर सकते हैं व्यापार में जो किसी के साथ समझौते के साथ व्यापार नहीं कर रहे हैं, कोई उनका पार्टनर नहीं है तो ही वो आज के दिन कोई नया प्रयोग करें तो उन्हें सफलता प्राप्त हो जाएगी। और अगर कोई समझौता किसी के साथ, कोई साझेदारी है तो नया प्रयोग आप लोग निश्चित ही ना करें, आपको फायदे की जगह नुकसान का सामना करना पड़ जाएगा। अन्यत्र जगहों से आज का दिन आपके लिए बेहतर है। और बात कर ली जाए सिंह राशि के बारे में, तो सिंह राशि के जो जातक हैं आज के दिन उन्हें आर्थिक लाभ, सभी प्रकार से आर्थिक लाभ प्राप्त होगा, परंतु शारीरिक समस्याओं से दो चार होना पड़ेगा। आज के दिन आपकी जो शारीरिक परिस्थितियां हैं वो मुझे कहीं ना कहीं अच्छी नहीं दिखाई पड़ती हैं, लेकिन आर्थिक स्थितियां आपके पक्ष में रहने वाली हैं। आप आज के दिन निवेश भी कर सकते हैं और अपने व्यापार में कोई प्रयोग भी कर सकते हैं। दोनों ही परिस्थितियां निश्चित ही आज के दिन सिंह राशि के जातकों के पक्ष में रहने वाली हैं। अब बात कर ली जाए अगर कन्या राशि के जातकों के बारे में, तो कन्या राशि के जो जातक हैं, मैं बता दूं आज के दिन आपकी शत्रुता बढ़ेगी और धन की समस्या भी बढ़ सकती है। और शत्रुता के कारण ही आपके साथ कोई अनहोनी घटना घटित हो जाए, ऐसा मुझे आज के ग्रह योगों से आपके लिए जान पड़ता है। तो आपको चाहिए कि प्रयास करें किसी के साथ कोई विवाद अपवाद की स्थिति आप तैयार ना होने दें, अन्यथा आपको इस समस्या से आज के दिन बचाना बहुत कठिन होगा।
बिल्कुल। तो दर्शकों, हमने क्रम के अनुसार छह राशियों का हाल समझ लिया है। अब अगली तीन राशियों की तरफ चलते हैं आचार्य जी, तुला, वृश्चिक और धनु।
जी, तुला राशि के जो जातक हैं, मैं उनके लिए बता दूं आज के दिन कोई सुखद क्षण उनके जीवन में आने वाला है और यह सुखद क्षण कहीं ना कहीं उनके जीवन साथी से संबंधित हो सकता है और दूसरा जो हो सकता है वो कपोल कल्पना भी हो सकती है उनका वो सुख। तो जब भी आपको कोई सुख प्राप्त हो तो आप उसको उसकी जांच परख जरूर कर लें, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि कोई आपको झूठा वादा या झूठा दिलासा देकर चला जाए। और दूसरा जो मसला है, रोग और भय, इनके कारण आज के दिन आपको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। नुकसान आपके रोजगार, व्यापार और धन से जुड़ा हुआ रहने वाला है। तो आपको चाहिए कि अपनी शारीरिक परिस्थितियों पर भी नियंत्रण रखें कि कहीं आपको शारीरिक नुकसान का भी सामना ना करना पड़ जाए। अब बात कर लें अगर वृश्चिक राशि के जातकों के बारे में, तो वृश्चिक राशि के जो जातक हैं, मैं बता दूं आज के दिन आपकी शारीरिक पीड़ा आपके लिए समस्या का कारण बन सकती है, लेकिन परेशान ना हो। अगर आप नियमित और संयमित रहते हैं तो निश्चित ही आपको आरोग्यता की प्राप्ति हो जाएगी, रोग आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। लेकिन अगर आपने अपने संयम को छोड़ दिया, अपने नियम को छोड़ दिया, तो यह रोग आपके लिए अथाह कष्ट का कारण बन जाएंगे। तो इसी के साथ ही धनुराशि के बारे में अगर बात कर ली जाए तो धनुराशि के जो जातक हैं, मैं उनके लिए बता दूं आज का दिन उनकी भी शारीरिक परिस्थितियां मुझे अच्छी नहीं दिखाता है। आज का ग्रहयोग उनकी शारीरिक परिस्थितियों के पक्ष में नहीं है, परंतु सम्मान आज के दिन आपको प्राप्त हो सकता है, सामाजिक भी और पारिवारिक भी। आज के दिन आपका सम्मान वो लोग करने वाले हैं जिनसे आपको प्रेम की आकांक्षा है। चाहते हैं आप कि व्यक्ति आपके पक्ष में बोले, आपका सम्मान करे या ना करे, आपसे प्रेम अवश्य करे, वो व्यक्ति भी आज के दिन आपका सम्मान करेगा। और समाज में या परिवार में या रोजगार क्षेत्र में आपकी परिस्थितियां आज के दिन सबल होने वाली हैं। तो अपनी दैनिक दिनचर्या पर नियंत्रण रखें, निश्चित ही दिन आपके पक्ष में होगा।
बिल्कुल, तो अंतिम तीन राशि हैं आचार्य जी, मकर, कुंभ और मीन।
जी, मकर राशि के जातकों का दिन आज के दिन मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। कई प्रकार की समस्याओं का सामना आज के दिन मकर राशि के जातकों को करना होगा। उसका कारण है कि आज के दिन जो भय है वो मकर राशि के जातकों के मन में बना रहने वाला है। वैसे तो कहा गया है मकर राशि जो है वो मकर को रिप्रेजेंट करती है, मगरमच्छ को। मकर जो होता है जल के अंदर जब तक रहता है तब तक किसी से डरता नहीं है, लेकिन जल के बाहर आ जाने पर उसे भी दूसरे जीवों का डर होता है। तो आज के दिन आप अपने कंफर्ट जोन से जब बाहर निकलेंगे तो निश्चित ही आज के दिन आपकी राशि के जातकों को कहीं ना कहीं समस्या का सामना करना पड़ सकता है और मन में इसी बात का डर बना रहने वाला है। हाँ, कोई शोक देने वाली खबर भी आपको आज के दिन प्राप्त हो सकती है, किसी अनहोनी घटना के हो जाने की खबर प्राप्त होगी, आपके साथ घटना नहीं घटित होगी। और बात कर लेते हैं अगर कुंभ राशि के बारे में, तो कुंभ राशि के जो जातक हैं आज के दिन उनकी सामाजिक परिस्थितियां इतनी अच्छी रहने वाली हैं कि कहीं ना कहीं उनके मन में इस प्रकार की स्थितियां आ जाएंगी, एक को ही ब्रह्मो द्वितीयो नास्ति, इस संसार में सिर्फ हम ही हम हैं, दूसरा कोई नहीं है। तो मैं आपको बता दूं कि ऐसा अपने मन में आप विचार ना आने दें, क्योंकि क्या होगा जब आपके मन में ऐसे विचार आ जाएंगे तो आपका मन पाप कर्म और अधर्म मार्ग की ओर चल निकलेगा। तो आपको आज के दिन इस परिस्थिति से बचना चाहिए। और अंतिम राशि अगर मीन के बारे में बात कर ली जाए तो मीन राशि के जो जातक हैं, आज के दिन आपको निवेश करने से तो बचना ही बचना चाहिए, क्योंकि निवेश के लिए आज के दिन आपकी परिस्थितियां अच्छी नहीं हैं। हाँ, अन्यत्र कार्य जो भी आप करेंगे आपको लाभ प्राप्त होगा, लेकिन धन का लाभ नहीं होगा। और हाँ, लेकिन इसके साथ में एक और समस्या है जो आपके साथ जुड़ी हुई है, वह है दर्द का डर। आपको आज के दिन बार-बार ये मन में डर समाने वाला है कि कहीं ये चोट लग गई तो ये ज्यादा दर्द तो नहीं करेगी। ऐसी परिस्थितियां नित्य प्रति आज के दिन आपकी राशि के जातकों को मन में भय की स्थिति का प्रभाव छोड़ने वाली है।
तो दर्शकों, हमने राशियों का हाल समझ लिया है। अब हम आगे बढ़ेंगे अपने कार्यक्रम में और आचार्य जी से जानेंगे abhijeet muhurt के बारे में।
जी, आज का abhijeet muhurt है ग्यारह बजकर तिरपन मिनट से बारह बजकर तैंतालीस मिनट तक। यह वह समय होता है जब आप कोई भी कार्य करें तो आपको उसका लाभ प्राप्त होता है। मैं अपने दर्शकों को एक और बहुत रोचक बात बता दूं, कार्तिक मास चल रहा है और भगवान नारायण का ही महीना कहा जाता है इसे। तो इस समय, इस मास में जो भी abhijeet muhurt का समय होगा वो विशेष फलदायी होगा। आप इसमें कोई भी प्रयोग या कोई भी कार्य करेंगे तो निश्चित ही उसका लाभ कई गुना बढ़ जाएगा।
आचार्य जी, जिन लोगों का आज राशिफल अच्छा नहीं है उनके लिए क्या विशेष उपाय है आपके पास?
जी, मेरे पास आज उनके लिए विशेष उपाय के तौर पर यही है, भगवान हनुमान जी का स्मरण करें और जाकर के 11 बेसन के लड्डुओं का भोग हनुमान जी के चरणों में लगा दें। अगर देखिए, मैं बार-बार इस बात को कहता हूं, आवश्यक ये नहीं है कि आप 11 ही लड्डुओं का भोग लगाएं, आप भाव से भज लेंगे तो भाव से बेड़ा पार हो जाएगा। कुछ लोगों के पास इतना धन नहीं है संसार में कि वह 11 लड्डू खरीद पाएं। क्यों? क्योंकि ईश्वर ने सबको एक समान तो जरूर बनाया है, लेकिन सबके कर्मों के आधार पर उन्हें धन इत्यादि व्यवस्थाएं दी हुई हैं। तो अगर आपके पास धन नहीं है तो ईश्वर आपके भी हैं, आप जाकर के हाथ जोड़कर उनके सन्मुख खड़े हो सकते हैं और आपका कल्याण हो जाएगा। दो तुलसी की पत्ती भगवान हनुमान जी के पास समर्पित कर दें, आपको उतना ही पुण्य मिल जाएगा। तो निश्चित ही आप 11 लड्डुओं के साथ तुलसी दल समर्पित करें, आपके सभी बिगड़े हुए कार्य बन जाएंगे।
बिल्कुल। तो चलिए आज के लिए कालचक्र में बस इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नए विषय के साथ, आपके दिन भर के राशियों के हाल के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और बेहद खुश रहिए। नमस्कार।